हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए बाजार से शुरू करते हैं। तो आज बाजार में ओवरऑल हम कह सकते हैं कि आखिर में रिकवरी हमको देखने को मिली। बाजार शुरुआत में भले ऊपर गया तो उसके बाद हमको गिरावट देखने को मिली, मुनाफा वसूली आई, बट बाजार दिन के दौरान एक ही रेंज में हमको ट्रेड करता हुआ देखने को मिला। बट बंद होते होते ऐसा लगा कि देखिए बाजार में फिर से खरीदारी लौटती हुई नजर आई और करीबन 22,453 पर जाकर दोस्तों निफ्टी ने क्लोजिंग दी है। 22,497 का आज का निफ्टी का हाई था एंड वो जो ओपन था वो 22,458 का था। तो 453 पर अगर दोस्तों निफ्टी आ रहा है तो इसका मतलब ये बात साफ है कि निफ्टी अब ओवरऑल रिकवर होता हुआ देखने को मिला और जो लो था वहाँ से रिकवर किया, क्योंकि बाईस हज़ार तीन सौ नब्बे के आसपास twenty two three eighty eight to be exact यहाँ पर जो दिन का लो था और वहाँ से हमको ठीक ठाक रिकवरी बाजार में देखने को आज साफ साफ मिल चुकी है। देखिए जो असल तेज़ी है वो नो डाउट अब आपको स्मॉल कैप और मिड कैप में देखने को मिल रही है। आज भी दोस्तों स्मॉल कैप इंडेक्स 1.28% से ज़्यादा हमको ऊपर जाता हुआ देखने को मिला और जिस तरीके का स्मॉल कैप इंडेक्स लगातार चलता हुआ नजर आ रहा है वो अपने आप में फिनोमिनल है। करीबन 45,054 का दोस्तों आज का हाई था और 45,023 पर स्मॉल कैप इंडेक्स की क्लोजिंग हमको देखने को मिली है। तो दिन के हाइस के करीब जाकर स्मॉल कैप इंडेक्स क्लोज दिया है। आज भी दोस्तों गैप अप ओपनिंग हुई, आज भी वो गैप अप सस्टेन हुआ और आज भी दोस्तों तेज़ी दमदार है। अब अगर आप देखेंगे तो एक महीने में जो गिरावट है, राइट, अगर हम गिरावट से आज यहाँ पर नापना चालू करते हैं तो ऑलमोस्ट 10.78% से ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर स्मॉल कैप इंडेक्स जो है वो रिकवर कर चुका है। तो अपने आप में देखिए जो बड़ी गिरावट हुई थी वहाँ से एक बड़ी रिकवरी हमको देखने को मिल रही है और पिछले पाँच दिनों में आप देख सकते हैं more than five percent small cap index चला है। इंडेक्स चला ये अपने आप में काफ़ी ज़रूरी बात है। अब ऐसा लगता है जो इसका बावन हफ्तों का हाई है forty six eight twenty one का, उसके काफ़ी जल्द उसके पास भी आपको जाता हुआ देखने को मिल सकता है। एंड सिचुएशन सेम दोस्तों यहाँ पर भी है, जो है मिड कैप इंडेक्स आज यहाँ पर भी तेजी देखने को मिली, 1.14% मिड कैप इंडेक्स भी चलता हुआ देखने को मिला है। करीबन दोस्तों 40,424 पर बंद हुआ है। बड़ी बात क्या है दोस्तों, मिड कैप ने आज अपना हाई लगा दिया, करीबन 40,456 का हाई लगा, जो आज 52 वीक हाई भी हो गया। तो स्मॉल कैप तो ज़रूर नहीं लगा पाया, लेकिन मिड कैप ने तो दोस्तों यहाँ पर अपने जो हाई है वो पोस्ट कर दिया है। अब अगर आप देखेंगे तो एक महीने में एक परसेंट की तेज़ी दिखेगी और पिछले पाँच दिनों में चार परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको देखने को मिलेगी। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब गिरावट होगी तो दोस्तों यहाँ पर मिड कैप में कम गिरावट होगी और स्मॉल कैप में ज़्यादा ही होगी, लेकिन जब तेज़ी होगी तो मिड कैप में भी मिड स्मॉल कैप जितनी तेज़ी नहीं होगी, स्मॉल कैप सबसे आगे रहेगा। तो इस बात को आपको समझना चाहिए कि अगर बाजार गिरेगा तो स्मॉल कैप सबसे आगे, फिर मिड कैप, फिर निफ्टी, ये सब करेंगे। लेकिन अगर दोस्तों बाजार यहाँ पर बढ़ेगा तो सबसे ऊपर कौन रहेगा? स्मॉल कैप रहेगा, फिर मिड कैप। इस तरीके का दोस्तों यहाँ पर मूव जो है वो मार्केट्स में देखने को मिलता है। बट नो डाउट सबसे अच्छी बात क्या है कि बाजार अब अच्छी तेज़ी दिखाता हुआ नजर आ रहा है और अप्रैल का मंथ जो चल रहा है वो अपने आप में अभी तक तो काफ़ी बढ़िया जाता हुआ देखने को मिला है। सबके पोर्टफोलियो में हरा निशान होगा और मैं यही मान के चलता हूँ, because ज़रूर देखिए जो तेज़ी हो रही है उससे मेरा पोर्टफोलियो तो आज हरे निशान में था, इसमें कोई डाउट नहीं है।
तो ये तो हो गया, लेकिन दोस्तों बाजार के लिए ज़रूरी बात क्या है दोस्तों, कल से आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी की कमेटी की मीटिंग स्टार्ट होने वाली है। जी हाँ, आरबीआई एमपीसी पॉलिसी कल से दोस्तों स्टार्ट हो जाएगी और जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसका पैनल कौन लीड करेगा? आरबीआई गवर्नर शक्तिकांता दास, और उनके कुल मिलाकर टोटल मिलाकर सिक्स मेंबर्स है जो कंसिस्ट करते हैं। तीन से पाँच अप्रैल तक दोस्तों ये जो पूरी मीटिंग है वो चलती है, यानी तीन दिनों की मीटिंग होती है और पाँच अप्रैल को हमको पता चलेगा कि क्या यहाँ पर आरबीआई का स्टैंड है। वैसे तो देखिए मान के यही सब चला जा रहा है कि आरबीआई का स्टैंड जो पहले था वैसा का वैसा ही रहता वो नजर आएगा, नो चेंज हमको देखने को मिलेगा। जो उनका विड्रॉल ऑफ अकोमोडेशन था वैसा का वैसा स्टैंड भी रहेगा, और जो पहले दोस्तों यहाँ पर रेट था वैसा का वैसा रहेगा, कोई भी रेट कट नहीं होगा, कोई भी रेट बढ़ेगा नहीं, सिर्फ दोस्तों जो रेट यहाँ पर पॉज था वही हमको देखने को मिलेगा। सो एग्जैक्टली इसी प्रकार की एक्सपेक्टेशंस है। वैसे देखिए ज़रूर आप समझ सकते हैं जो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी है, जब दस बजे को उनकी बुरी पाँच अप्रैल को जब उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी तो उसका बाजार पे काफ़ी असर पड़ेगा। बिकॉज मेरे हिसाब से देखिए बाजार को ये तो पता ही है कि कुछ होने नहीं वाला है, लेकिन इनकी कमेंट्री क्या रहती है, मतलब इनका आगे का व्यू क्या है, क्या आरबीआई ये हमको कोई व्यू देती है, कोई डायरेक्शन देती है कि हाँ हम इस समय से रेट कट करने के बारे में सोच रहे हैं। मान लीजिए अगर ये व्यू ही आ गया ना तो बाजार बहुत तेज़ी दिखा देगा, लेकिन अगर उनकी तरफ से कोई नेगेटिव कमेंट्री आ गई, उनकी तरफ से ये कहा गया कि जो हम सोच रहे थे वैसा नहीं हो रहा है और हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, जो ऑब्वियसली बात है नहीं बोलना चाहिए, बट मान लीजिए बोल देते हैं तो उसका बाजार पे नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा। बट मेरे हिसाब से मार्केट मान के चल रहा है कि कुछ भी नेगेटिव नहीं होने वाला है, जो भी होगा वो अच्छा ही होगा, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस है। अब डेफिनेटली हमको वेट करना पड़ेगा पाँच अप्रैल का, जब आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी हमारे सामने रखेगा। बाकी चलिए अब कुछ शेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर TataTechnologies में आज काफ़ी बढ़िया तेजी देखने को मिली, करीबन 4.32% से ज़्यादा शेयर चलता हुआ देखने को मिला है। आज की तेज़ी के पीछे कारण क्या था ये हम समझेंगे, लेकिन अगर आप पिछले पाँच दिनों में देखेंगे तो टाटा टेक में अब फिर से एक रिकवरी देखने को मिल रही है। याद रखिएगा इसका जो बावन हफ्तों का लो है वो करीबन 1020 का है और अब 1095 पे शेयर आ चुका है। छः परसेंट से ज़्यादा दोस्तों शेयर चलता हुआ देखने को मिला है और अभी भी अगर आप एक महीने में देखेंगे तो दो परसेंट की गिरावट है और जब से ये लिस्ट हुआ है तब से 16 परसेंट से ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। और अगर आप देखेंगे तो एक करेक्शन लगातार हमको देखने को मिल रहा है। अब ये देखना है कि जो हमको वापस से बाइंग आती हुई नजर आ रही है, क्या वो बाइंग सस्टेन कर पाएगी, बिकॉज पहले भी अगर आप देखेंगे तो जब भी थोड़ी थोड़ी बाइंग आई उसके बाद बड़ी गिरावट आती है, जैसे यहाँ पर थोड़ी बाइंग आई, यहाँ पर थोड़ी बाइंग आई, यहाँ पर बाइंग आई, तो लगातार उसके बाद दोस्तों शेयर गिरा है। तो अब हमको ये देखना है कि ये जो बाइंग आ रही है यहाँ पर ये सस्टेन कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी। लेकिन हाँ, आज तेज़ी के पीछे को कुछ बड़ा वजह था। क्या वजह थी? वजह ये थी कि दोस्तों TataTechnologies ने यहाँ पर बेसिकली टाई अप किया है विद बीएमडब्ल्यू ग्रुप। जी हाँ, बीएमडब्ल्यू ग्रुप के साथ इनका टाई अप हमको देखने को मिला और जैसे ही दोस्तों ये खबर निकल कर आई स्टॉक में दमदार तेजी देखने को मिल गई। याद रखिएगा जो ये जॉइंट वेंचर किया गया है, जॉइंट वेंचर एग्रीमेंट किया गया है with BMW group to establish an automotive software and IT development hub in Pune, Bengaluru and Chennai. तो इस तरीके का दोस्तों बेसिकली एक पैक जो है वो हुआ है, बेसिकली एग्रीमेंट हमको देखने को मिलेगा जो बिटवीन टाटा टेक and BMW हुआ है। तो इसी के कारण दोस्तों आज हमको तेज़ी देखने को मिली। याद रखिएगा इस एग्रीमेंट का जो ओवरऑल मतलब अब कोई ऐसा नहीं कि कोई बड़ा एग्रीमेंट के साथ हमको कोई मनी का भी पॉइंट देखने को मिला है। बेसिकली एक एग्रीमेंट है जिसमें कंपनी यहाँ पर सेटअप करेगी सब कुछ। अब ये एक सेटअप क्या करने वाली है ताकि डिजिटल इंजीनियरिंग एक्सपर्टाइज हो, टैलेंट पूल हो इंडिया के अंदर, ताकि वो कंट्रीब्यूट कर सके BMW के group strategic expansion of software coding capabilities across global IT hubs and twenty four into seven operations आपको देखने को मिल सके। तो ये सब के लिए ये जो जेवी है ये हुआ है। लेकिन हाँ, अपने आप में देखिए कंपनी को कंपनी जेवी कर रही है बड़े ग्रुप के साथ। BMW अपने आप में देखिए काफ़ी जाना माना ग्रुप है जिनके साथ इनका ओवरऑल यहाँ पर टाई अप हुआ है। नेक्स्ट स्टॉक दोस्तों जो आ जाता है वो है Aditya Birla fashion and retail. आज करीबन 12 परसेंट से ज़्यादा दोस्तों शेयर में तेज़ी हमको देखने को मिली। कल रात की वीडियो में आपको मैंने बता दिया था कि दोस्तों कल ABFRL पे आप नज़र रखिए because यहाँ पर तेज़ी बन सकती है। तेज़ी बनी भी सही और आज गैप अप ओपनिंग हुई और गैप अप के बाद शेयर और ऊपर जाता हुआ देखने को मिला। बल्कि जो आज का ओपन था वो 232 का था, उसके बाद 247 तक दोस्तों शेयर गया। 230 का लो भी ज़रूर बना। हाँ ज़रूर हम कह सकते हैं कि अपने ओपन के काफ़ी नज़दीक जाकर शेयर ने क्लोजिंग दी है, लो के काफ़ी नज़दीक जाकर शेयर ने क्लोजिंग दी है। बट आप देख सकते हैं ग्यारह बारह परसेंट अगर शेयर चल रहा है तो अपने आप में ज़्यादा और क्या चाहिए, because ये शेयर काफ़ी समय से रुका हुआ था और आज दोस्तों दमदार तेज़ी दिखाया है स्टॉक ने। पिछले छः महीने में अगर आप देखेंगे तो सिर्फ ऐसा ही स्टॉक का चार्ट पैटर्न है कि काफ़ी ख़राब दिखता है कि शेयर चल ही नहीं पाता, इस तरीके का मूव दिखता है। बट अभी दोस्तों शेयर में तेज़ी हमको देखने को मिली। हाँ, आज के पीछे का कारण क्या था? कारण था क्योंकि demerger होने वाला है दोस्तों आदित्य बिरला फैशन का, इसलिए दोस्तों यहाँ पर तेज़ी हमको देखने को मिली। कल भी आपको मैंने बताया था कि कंपनी डी मर्ज होने वाली है और आदित्य बिरला फैशन यहाँ पर जो demerger का प्लान है वो लेकर आया और जैसे दोस्तों ये प्लान निकल कर आया, बाजार ने आज यहाँ पर काफ़ी बढ़िया स्टॉक के अंदर तेज़ी दिखाई। ऑलमोस्ट टेन परसेंट का अपर सर्किट हमको लगता हुआ देखने को मिला। बेसिकली जो demerger है वो वर्टिकल demerger होगा of Madura fashion and lifestyle business from ABFRL into a separate listed company. तो अगर आप ABFRL के शेयर होल्डर है तो आपको मधुरा फैशन के भी शेयर्स मिलते हुए नजर आएंगे। बट ये बात ध्यान रखिएगा, demerger का मतलब ये नहीं कि आपको फ्री शेयर्स मिलते हैं। ठीक है, शेयर्स तो मिलते हैं, लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा जो स्टॉक का प्राइस है उसमें भी आपको रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर अभी ABFRL का जो शेयर मान लीजिए, जैसे अभी आज यहाँ पर आपको क्लोजिंग देखने को मिली, बट मान लीजिए ये बढ़ते बढ़ते यहाँ पर for example let's say five hundred हो जाता है, होगा कि होगा नहीं ये मैं मान के कह नहीं रहा कि होगा ही होगा, बट पाँच सौ रुपये का हो गया तो दोस्तों इसका मतलब ये नहीं कि आपके पास पाँच सौ रुपये का तो ABFRL का शेयर रहेगा ही रहेगा और मधुरा फैशन का मिलेगा, नहीं, पाँच सौ रुपये में से एक हिस्सा कटेगा जो दोस्तों हिस्सा मधुरा फैशन के पास जाएगा और वो शेयर आपके जाएगा। इसका मतलब क्या है, क्या ABFRL की प्राइस में भी आपको रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। कब होगा ये, इसमें देखिए बारह से पंद्रह महीने लगते हैं तो अभी काफ़ी समय लगेगा, बट ज़रूर न्यूज़ निकल कर आई जिसके कारण स्टॉक में तेज़ी हमको देखने को मिल चुकी है। अगले दोस्तों जो खबर है वो है patanjali foods पे आज करीबन दो रुपये पचहत्तर पैसे का मूव आता हुआ नजर आया। आप देख सकते हैं यहाँ पर दिन के दौरान अचानक से एक थोड़ी सी गिरावट हमको देखने को मिली। ज़्यादा कोई खास स्टॉक में आज आपको तेज़ी देखने को नहीं मिली है। पिछले एक महीने में शेयर ऑलमोस्ट तेरह परसेंट टूट चुका है। लेकिन दोस्तों आज patanjali foods के ऊपर सबको नज़र रखनी थी, क्यों? क्योंकि दोस्तों आज कोर्ट में बाबा रामदेव की पेशी थी और क्या कहा है, क्योंकि देखिए बहुत इंपॉर्टेंट जो यहाँ पर हम कह सकते हैं बयान दिए गए हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पतंजलि ग्रुप के ऊपर। और अपने आप में देखिए अभी भी ऐसा लगता है कि पतंजलि की मुसीबतें ख़त्म नहीं हुई है। अब हुआ क्या है बेसिकली, सबसे बड़ी बात तो आज दोस्तों यहाँ पे योग गुरु बाबा रामदेव ने एक अनकंडीशनल अपॉलोजी जो हम कह सकते हैं दे दी, बिना शर्त के माफ़ी जो है वो उनके द्वारा मांगी गई है सुप्रीम कोर्ट को। लेकिन हम कह सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ने जो इनको ऑर्डर पास किया था और जो आज एफिडेविट फाइल किया वो उस तरीके से नहीं किया गया जिस तरीके से करा जाना चाहिए था। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने अभी भी जो पूरा मामला है वो ख़त्म नहीं किया है, बल्कि अभी 10 अप्रैल को भी इसका दोस्तों फिर से सुनवाई हमको देखने को मिलेगा। यहाँ पे साफ साफ कहा है अपेक्स कोर्ट ने has strongly disapproved of the earlier statement of Balkrishna where he called the drugs and cosmetics magic remedy act are cake. तो अपने आप में आप समझ सकते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो बिल्कुल भी इनकी बातों से खुश नहीं है। अब यहाँ पर क्या टेक अवेज है, पहली बात तो देखिए सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच थी उनकी तरफ साफ साफ कहा गया not just the Supreme Court, every order passed by the court across this country has to be respected, this is absolute defiance. यानी जो इनके सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का अगर ये पतंजलि रिस्पेक्ट नहीं कर रहा था, ये अपने आप में देखिए अजीब सी बात है, ताजुब सी बात है। और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारे ऑर्डर की रिस्पेक्ट होनी चाहिए, सिर्फ यहाँ पर ही नहीं अक्रॉस ऑल द कंट्री उनकी तरह कहा गया। सेकेंड बात जो कही गई कि आपको हमारे जो भी डिसीजन है उसको अवॉइड करना पड़ेगा, उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, and you have broken every barrier, ऐसा कहा है। You have to abide by the undertaking given to the court and you have broken every barrier, मतलब जो हमने कहा था उन सबको कुछ भी नहीं माना गया। और दूसरी बात कोर्ट ने ये भी कहा कि जो आपने ये ड्रग्स और कॉस्मेटिक एक्ट्स को कहा है ये भी अपने आप में पूर्णतः पूर्णतः गलत है। तो इसलिए मैं जैसे, जैसे मैंने कहा कि आज ऐसा नहीं लगा कि दोस्तों यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट कोई भी इनको छोड़ छोड़ने की फिराक में था, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने आज काफ़ी बड़ी फटकार लगाई है। और जैसा मैंने कहा अभी 10 अप्रैल को हमको देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट फाइनल डिसीजन क्या यहाँ पर देता है, and no doubt tenth April को भी फोकस में रहेगा कौन सा शेयर, patanjali foods. और आते हैं लास्ट सेगमेंट पे, जिसमें दोस्तों हम बात करेंगे एक ऐसे सेक्टर के ऊपर जो बड़ा ब्रोकरेज अभी बेट कर रहा है, जिसका नाम है मोतीलाल ओसवाल सिक्योरिटीज़। जी एम ओ एस एल एक पूरे कंज्यूमर प्रोडक्ट की कंपनीज के ऊपर हम कह सकते हैं अपना स्टैंड बना के रखा है और फेवरेबल स्टैंड बना के रखा है। बेसिकली क्या कहा है, कुछ टारगेट्स ये दोस्तों यहाँ पर जो ब्रोकिंग फर्म है वो काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक है क्योंकि उनको पोटेंशियल ग्रोथ और वैल्यू दिखती है कंज्यूमर स्टेपल सेक्टर के अंदर। इसीलिए उनका मानना है कि जो चैलेंजेस इनको फेस किए करने लगे पिछले दो सालों के अंदर, जो वॉल्यूम ग्रोथ हमको देखने को मिली क्योंकि जो एक्सटर्नल फैक्टर्स थे, भले वो इकोनॉमिक कंडीशंस हो, रेगुलेटरी चेंजेस हो, इन सब में भी रेजिलियंस दिखाया है इस पूरे सेक्टर ने। इसीलिए उनका मानना है कि जो अब ट्रेंड है वो हाईलाइट किया है एम ओ एस एल ने कि declining contribution of staples within the consumer universe decreasing from sixty eight percent in F Y ten to fifty six percent in F Y twenty three. इसलिए ब्रोकरेज एक्सपेक्ट करती है कि जो वॉल्यूम ग्रोथ है स्टेपल कंपनीज की वो स्टेबलाइज होगी और रीच करेगी टू अ बॉटम और साइन हो सकता है एक इंप्रूवमेंट का, उनकी एक्सपेक्टेशन है from F Y twenty five to twenty six. इसीलिए उन्होंने दोस्तों टारगेट दिया है, किस पे टारगेट दिया है आपको बता देता हूँ। तो बाय रेटिंग हम उनको आती हुई नजर आई है कौन से शेयर पे बाय रेटिंग आई है दोस्तों एच यू एल पे with a target price of twenty nine hundred, यानी ऑलमोस्ट सत्ताईस परसेंट का अपसाइड उनको लगता है यहाँ पर। दूसरी बाय रेटिंग दी है दोस्तों उन्होंने गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट पे करीबन पंद्रह सौ की टारगेट प्राइस है, बाईस परसेंट का अपसाइड उनको दिखता है।
वही दोस्तों डाबर पे दिया गया करीबन साढ़े छः सौ का target with target price on almost twenty three percent higher side. और टाइटन पे भी दोस्तों बाय आया है करीबन फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड पर पीस, ऑलमोस्ट फोर्टीन परसेंट अपसाइड। तो हम कह सकते हैं इन चारों शेयर्स के ऊपर आप नजर रख सकते हैं बिकॉज मोतीलाल ओसवाल का यहाँ पर साफ साफ बाय रेटिंग है। तो दोस्तों इस Video में इतना ही था। होपफुली आपको Video बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.